Hello everybody, this is your trainer Umair Ansar once again. और आज का ये जो मेरा टॉपिक है इसका इंतज़ार मेरे चैनल पे सबसे ज़्यादा था। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप अपनी स्किन को कैसे रिटच कर सकते हैं यूजिंग photoshop. हम कोशिश करेंगे अपनी इस वीडियो में कि हम स्किन को रिटच करें लेकिन उसका टेक्सचर भी मेंटेन रहे। तो ये कैसे करेंगे देखते हैं इस वीडियो में।
No, no, I, I get up, no, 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 I, I get up, no, no, can't deny that I, no, no, I, I get up, no, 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 I, I get up.
Okay जी, तो अब हम आ चुके हैं अपनी photoshop की स्क्रीन पे और ये मेरे पास एक इमेज है। अगर आप सेम इमेज के ऊपर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके डाउनलोड करें और इसके ऊपर प्रैक्टिस कर सकते हैं। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको इस इमेज की कंडीशन दिखा देता हूँ, इसकी स्किन की। अगर मैं जूम करके दिखाऊँ तो ये देखें, इसकी स्किन की कंडीशन फ़िलहाल ये है। मैं बुरा नहीं बोलूँगा लेकिन फ़िलहाल ये इसकी कंडीशन ये है। तो अब हम इसको tutorial के एंड पे क्या करेंगे वो आप देख लेंगे। वीडियो में एक टिप आपको मैं दे देता हूं कि अगर आपकी स्किन के ऊपर कोई बड़े पिंपल्स हैं या कोई स्कार्स हैं तो उनको सबसे पहले आप स्पॉट हीलिंग टूल से या स्टैम्प टूल की मदद से डील कर लीजिए, उसके बाद ये मेथड को अप्लाई करें तो ये ज़्यादा अच्छा आपका लगेगा। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी बना लूँगा और उसको कन्वर्ट कर दूँगा स्मार्ट ऑब्जेक्ट, और उसकी स्मार्ट ऑब्जेक्ट की मैं एक और डुप्लीकेट कॉपी बना लूँगा। टॉप लेयर को मैं म्यूट कर दूंगा, बॉटम लेयर को पकड़ूंगा, फिल्टर्स में जाऊंगा, blur and Gaussian blur. Make sure Gaussian blur लगाने से पहले आप स्किन के उस एरिया को सैंपल कर लें जिसको आपने ट्रीट करना है, वहाँ पे क्लिक करके, और ये रेडियस को बिल्कुल ज़ीरो पे ले जाइए। अब ग्रेजुअली इसको आहिस्ता आहिस्ता करके बढ़ाएं जहाँ पे आपकी स्किन मुकम्मल तौर पे ब्लर हो जाए। मेक श्योर आप एक्स्ट्रा ब्लर ना करें स्किन को, नहीं तो अच्छी नहीं लगेगी ये। अब मैं इसको अराउंड 7.4 कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं वैल्यू सेट करके ओके पे क्लिक करता हूँ और ऊपर वाली लेयर को ऑन कर लेता हूँ। अब जो टॉप लेयर है इसके ऊपर भी मुझे एक फ़िल्टर अप्लाई करना है। फ़िल्टर कौन सा है? High pass. High pass filter भी आप सेम तरीके से अप्लाई करेंगे। सबसे पहले आप इसको ज़ीरो कर लेंगे, स्किन को वहाँ से सैंपल करेंगे जहाँ से आपने ट्रीट करना है और ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता इसको बढ़ाएंगे, वहाँ तक बढ़ाएंगे जहाँ से आपके टेक्सचर्स दोबारा नज़र आना आपको स्टार्ट हो जाए स्किन के। बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन माइनर से। मैं ऑलमोस्ट इसको यहाँ तक इंक्रीज़ कर रहा हूँ पॉइंट सिक्स तक। अब मैं क्लिक कर रहा हूँ ओके के ऊपर। अच्छा, यहाँ पे तो मैंने इनकी वैल्यूज सेट कर दी। इनको स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करने का मकसद ये था कि नॉन डिस्ट्रक्टिव काम हो। अगर तो आपने कोई वैल्यू सेट कर दी है तो बाद में आप उसको कंट्रोल कर सकें। जैसे कि अभी मैंने हाई पास की वैल्यू पॉइंट सिक्स की थी, तो अब मैं दोबारा हाई पास के ऊपर ही क्लिक कर रहा हूँ तो मेरी पॉइंट सिक्स वैल्यू दोबारा खुल के आ गई। अगर इसको मैं चेंज करना चाहूँ तो मैं यहाँ से कर सकता हूँ। मैं इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर रहा हूँ, वन पॉइंट थ्री मुझे ठीक लग रहा है इस टाइम। मैं इसको ओके क्लिक करता हूँ।
अब टॉप लेयर को मैं ब्लेंडिंग मोड चेंज कर रहा हूँ, ओवरले। आप इसको ओवरले भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो विविड लाइट भी कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल इसको ओवरले कर रहा हूँ। ओवरले करने के बाद मैंने इन दोनों लेयर्स को पकड़ता हूँ, कंट्रोल जी, एक ग्रुप में रख देता हूँ और ग्रुप के ऊपर मैं मास्क लगाऊंगा। सबसे पहले मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लूँ। ग्रुप के ऊपर मैं एक मास्क लगाऊंगा, इन्वर्ट मास्क। तो ये तो पहले जैसी होगी दोबारा। अब इसको हम डील कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। अब आप इसकी, आपके पास ये मास्क अवेलेबल है, मास्क को आपने रिवील करना है तो आपको पहले से पता है आपने क्या करना है। आपने फोरग्राउंड कलर सेलेक्ट करना है वाइट। मेक श्योर आपका फ्लो हंड्रेड ना हो, हंड्रेड से कम रखिए। मैं आपको कोई वैल्यू नहीं बता रहा कि आप इतनी रखें इतनी ना रखें, आप हंड्रेड से कम रखें ताकि आपका ब्रश ना ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल होकर काम ना कर रहा हो। मैं इसको, अ, सिक्सटी सिक्स पे रख रहा हूँ। ब्रश के साइज़ को थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और इसके ऊपर पेंट करना शुरू करता हूँ। और ये देखें मैजिक होना शुरू हो गया। आप उस एरिया के ऊपर पेंट नहीं करेंगे जिस एरिया की डिटेल्स आपको एक्यूरेट चाहिए। अब जैसे मैं इसके नाक के ऊपर इस तरीके से पेंट करूँगा तो नाक ब्लर हो जाएगा। होंठों के ऊपर मैं पेंट नहीं करूँगा, मैं आईज़ के ऊपर पेंट नहीं करूँगा, मैं सिर्फ स्किन के ऊपर पेंट करूँगा क्योंकि मेरा ट्यूटोरियल ही स्किन का है। टेक your time जब आप पेंट कर रहे हो, जल्दबाजी ना करें, आराम आराम से पेंट करें। अब अगर मैं आपको इसका बिफोर और आफ्टर दिखाऊं, so here is your before and here is the after. ठीक है, अब मैं इसके ऊपर एक फ़िल्टर अप्लाई कर रहा हूँ कर्व्स का।
बस ठीक है।
कर्व्स का फ़िल्टर अप्लाई करने के बाद मैं इसकी ब्राइटनेस को ऑल द वे काफ़ी ज़्यादा बढ़ा रहा हूँ। अब आप कहेंगे यहाँ पे तो बुरी लग रही है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ मैं क्यों बढ़ा रहा हूँ। मैं इसको ऑल द वे बढ़ाने के बाद ब्राइटनेस को इस टैब को कोलैप्स कर रहा हूँ और मास्क को कर रहा हूँ इन्वर्ट। कंट्रोल आई शॉर्ट की है मास्क को इन्वर्ट करने की।
हाँ सही है।
अब मैं ब्रश को सिलेक्ट कर, कर रखते हुए मैं पेंट करूँगा वाइट के साथ। मेक श्योर आप अपने फ्लो को इस बार मज़ीद कम कर लें। और अब मैं पेंट करूँगा वाइट के साथ
हम्म हम्म हम्म
इसकी हाइलाइट्स को दोबारा लाने के लिए। हाइलाइट्स आपकी कहाँ पे होती हैं? फेस के ऊपर, आपके नाक के ऊपर, आपकी चिक्स पे, आइज़ के ऊपर, यहाँ पे, चिन पे, जो आपके फेस के पार्ट्स आगे की तरफ मूव हुए होते हैं ना, उनके ऊपर आपकी हाइलाइट्स ज़्यादा होती हैं।
हम्म
तो मैं उसी चीज़ को नज़र में रखते हुए यहाँ पे पेंट करूँगा।
हम्म, करेक्ट।
अब जहाँ से आपको लग रहा है स्किन के ऊपर कुछ पैचेस हैं या कुछ इस तरह का प्रॉब्लम है, वहाँ से आप इसको या तो फ्लो को इंक्रीज़ करने के बाद पेंट कर लीजिए एक बार, ठीक है। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही तो आप इन तीनों लेयर्स को पकड़ें, control shift alt E short की है, तमाम लेयर्स कंबाइन होके ऊपर सबसे ऊपर एक न्यू लेयर बन जाएगी। आप यहाँ पे इसको स्टैम्प टूल सेलेक्ट करके फ्लो मेक श्योर कम कर लीजिए, ओपेसिटी भी कम कर लीजिए और यहाँ पे आप ये पैचेस को अपने जितने भी आपके पैचेस क्रिएट हो गए हैं इनको आप डील कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो आप एक न्यू लेयर बनाइए, यहाँ से सेलेक्ट कर दीजिए करंट एंड बिलो, यह आपकी जो करंट लेयर है इससे नीचे वाली लेयर से भी सैंपल कर रही होगी। अब आप न्यू लेयर के ऊपर बना सकते हैं, ये आपका कम्प्लीटली नॉन डिस्ट्रक्टिवली काम होगा। या आप इसके पैचेस को डील कर सकते हैं यहाँ से, अगर आपके कोई पैचेस क्रिएट हो रहे हैं तो। मोस्टली आपके पैचेस क्रिएट नहीं होंगे। यहाँ पे मेरे पास लाइटिंग सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं थी जहाँ पे ये शूट हुआ था, सो इसलिए ये पैचेस भी लाइट की वजह से क्रिएट हो रहे हैं, लेकिन डोंट वरी, ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। अब ये आपने अपनी स्किन को ओके कर लिया। मैं तमाम लेयर्स को एक ग्रुप में रख रहा हूँ, ग्रुप को मैं ऑफ करता हूँ तो ये आपका बिफोर है, ग्रुप को ऑन करता हूँ तो ये आपका आफ्टर है। मैं जूम इन करके एक बार फिर दिखा रहा हूँ, बिफोर आफ्टर, बिफोर आफ्टर। यहाँ तक आपकी स्किन रिटच हो चुकी है। लेकिन अगर आप इसके अंदर मज़ीद कोई शक्कर डालना चाह रहे हैं तो कंट्रोल शिफ्ट ऑल्ट ई कर रहा हूँ मैं, देन जा रहा हूँ filters, camera raw filter. Camera raw filters के फिल्टर के अंदर जाने के बाद आप इसकी हाईलाइट्स, शेडोज़ को कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको करके दिखाऊंगा। मैं इसका थोड़ा सा इसकी स्किन में कंट्रास्ट ऐड कर रहा हूँ, हाईलाइट्स को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर रहा हूँ, वाइट्स को थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ और ब्लैक्स को थोड़ा सा कम कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने ये सेटिंग की है और थोड़ा सा मैं इसका टेम्परेचर भी येलोइश की तरफ प्लस थ्री कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे ओके करता हूँ and now it's too much, बहुत ज़्यादा हो गया। अब इसकी मैं ओपेसिटी को कम करूँगा, so there you have it. ये आपने स्किन को रीटच कर लिया। ये आप अगर जितना मैंने आपको लेयर्स का बताया कि इस लेयर के ऊपर आपने ब्लर लगाना है, इस लेयर के ऊपर आपने हाई पास लगाना है, आप चाहें तो इन तमाम सेटिंग्स का एक एक्शन बना के अपने पास रख सकते हैं। अब आप में से वो लोग जिनको एक्शंस के बारे में नहीं पता तो आप लोग वेट करें, मेरी नेक्स्ट वीडियो एक्शन से रिलेटेड होगी जिसमें मैं आपको बताऊंगा एक्शंस क्या होते हैं। एक आपको ट्रेलर बता देता हूँ, एक्शंस ऐसे होते हैं कि आप एक पिक्चर को ट्रीट करते हैं, बाकी अगर आपके पास 10 पिक्चर्स के ऊपर आपने सेम सेटिंग्स करनी होती हैं तो आप जाके एक बटन को क्लिक करते हैं, आपकी तमाम पिक्चर्स के ऊपर वो सेम सेटिंग अप्लाई हो जाती है। और अगर आप चाहें तो आपकी तमाम पिक्चर्स एक ही टाइम पे सेव भी हो जाती हैं। एक्शंस की क्लास में हम सीखेंगे कि ये सब कुछ कैसे होता है। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।